Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, सुप्रीम कोर्ट ने 16 दिसंबर 21 को all india quota counseling के रिगार्डिंग एक बहुत बड़ा फैसला सुनाया है। ये यूजी व पीजी दोनों प्रकार के स्टूडेंट के लिए गुड न्यूज है। सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया है कि एमसीसी द्वारा अब से all india quota के लिए फोर राउंड्स कंडक्ट होंगे और वो इसी साल यानी कि 21 की counseling से ही लागू हो जाएंगे। पहले all india quota के लिए दो राउंड होते थे, वो एमसीसी द्वारा ही कंडक्ट करवाए जाते थे, लेकिन इन दोनों राउंड्स के बाद जो सीटें वैकेंट रहती थी उनको स्टेट को ट्रांसफर कर दिया जाता था और वो सीटें स्टेट द्वारा फिल की जाती थी। मगर अभी इसी साल से फोर राउंड्स होंगे और सभी राउंड्स एमसीसी द्वारा कंडक्ट करवाए जाएंगे। ये first round होगा, second राउंड होगा, mop up राउंड होगा और mop up राउंड के बाद भी अगर सीटें वैकेंट रहती हैं तो stray vacancy round होगा। और ये तीन राउंड में registration, फ्रेश registration होंगे। first round में फ्रेश registration होगा, second राउंड में फ्रेश registration होगा और mop up राउंड में फ्रेश registration होगा। तो ये इस साल की बहुत बड़ी चेंजिंग है सुप्रीम कोर्ट द्वारा और ये एमसीसी के फोर राउंड होने से स्टूडेंट को काफी फायदा होगा। अभी किन किन स्टूडेंट्स को इसके ज़्यादा फायदा होगा, वो स्टेट्स हैं राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और बिहार। ये जो तीन चार स्टेट हैं जहां कट ऑफ ज़्यादा रहती है और सीटें ऑल इंडिया में वैकेंट रहने के बाद स्टेट्स में चली जाती हैं, तो इन स्टेट के कैंडिडेट को काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। जो बॉर्डर लाइन के कैंडिडेट हैं उनको seat मिलने के बहुत ही ज़्यादा चांसेज हैं। तो इसमें ये एक छोटा सा अपडेट था जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया था और मैंने सोचा ये आपके साथ में शेयर करना चाहिए और जो बॉर्डर लाइन के कैंडिडेट हैं उनको इसमें काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए अपडेट में, आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।